एक सांसाथ भी ऐसी रही जिसको जन्ता से कोई लेना दिना नहीं था। कॉंग्रेस का प्रत्यासी भी ऐसा आया जिसने बैंडेट भी लेने के बाद जन्ता सको कोई लेना दिना नहीं है। यानि एक अंदा है तो एक काना है। बस्पा में हुई कॉंग्रेस नेता की घर वापसी इस सीट से होगी मजबूत दावेदारी जिया दोस्तों आपने बिलकुल सही सुना मैं उपर आगमंदर आप देख रहे है नेशनल चौपाल जैसे जैसे चुनाव नजदी का रहा है राजनेतिक पार्टियों में नेताओं क जो उठापटक देखे जा रही है ऐसे में अगर बात करेंगे भारता जन्ता पार्टि की कॉंग्रेस के और इसके साथ साथ बहुजन समाच पार्टि की तो प्रत्याशियों के नामों और उनके आवंटन को लेकर जिस तरीके से सुर्खिया तेज हो चुकी है और कल एक बुसी से 2019 का चुनाव लड़ा लेकिन देखा यह गया कि उनको एक बड़े हार का सामना करना पड़ा भिंड और दतिया लोक सबासीट लगातार भारते जन्ता पार्टि के पाले में जाते में नजराती है और ऐसे में जिस तरीके से देवाशिस जरारिया ये बहुजन पार्टी को छोड़ कर कईने कई बता दे की कॉंग्रेस का दामन थाम लिया था और उसके बाज में उन्हेंने कॉंग्रेस से बिंड दतिया लोक सबासीटर से चुनाव भी लड़ा लेकिन इस चुनाव के बाद उनको हार का सामना करना पड़ा उमीद उनकी ये थी कि आने पाले मतलब की जोड़ा 24 के चुनाव में कॉंग्रेस के तरफ से उनको फिर एक बार प्रत्याशी बनाए जाएगा लेकिन इस बार कॉंग्रेस ने पूरी तरिके से एक बड़ा वार किया है और सीधा सीधा देवासी जरार्या इनके टिकिट को काटने का काम किया गया और इ इनको फूल सिंग बरहिया इनको कॉंग्रेस ने अपना भिंड और दतिया लोगसबा छेत्र का प्रत्याशी बनाया है देवासी जरार्या का टिकिट यहाँ पर कड़ जाता है लेकिन ऐसे में ये देखा गया तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल है देवासी जरार्या इनक पर बिंड दतिया लोगसबा छेत्र से जो प्रत्याशी बहुजन समाज पार्टी से होंगे वो है देवासी जरार्या इसके साथ यह तस्वीर आप देखिए सोशल मीडिया पर बढ़ी जम कर यह तस्वीर वाइरल हुई देवासी जरार्या इनको बहनमायावती के जरी आश पर यह साजा किया गया है जब बस्पा ने इनको अपना टिकेट दिया है अपना प्रत्याशी गोशित कर दिया है देवासी जरार्या इनका कहना है कि मुझे भिंड दतिया लोगसबा छेत्र से बस्पा का अधिकुत प्रत्याशी बनाये जाने के लिए मैं माननिय भेन जी म और माननिय रमाकांद पीपल जी और माननिय डीपी चौदरी जी का धन्यवाद ग्यापित करता हूँ हाती की ताकत का एसास करवाया जाएगा तो यहाँ पर देवासी जरार्या ने बताया है कि किस तरीके से उनको ये टिकेट का आवंटन किया गया इसके साथ और एक ट्व साथ कोई देता है तो अपने ही साथ देते है और ये तस्वीर साजा करते हैं उन्होंने का है कि इस तरीके से बड़ी उमीद के साथ वो कॉंग्रेस के साथ लगातार बरकरार थे गावो कजबोर इलाकों में जाकर अपने लोग सुबा छेतर में वो कॉंग्रेस की शी बनाए एन मौके पर हे उनका टिकेट कार्ड दिया जाता है और इससे मुझे आप मैं सब पहले आप लोग को करता हूं कि जिस दल में मैं था उसने तो मेरी मेरत को और मेरे संगर्ष को कभी नहीं समझा लेकिन भिंडे के पत्रकार बंदूने पास साल जो संगर्ष तु लोग सभा का प्रित्यासी विदान सभाव में नहीं पहुच पाता बलोक में पहुच पाता और जो प्रित्यासी था कि हारने के बाद बलॉक छोड़ो विदान सभाव चोड़ो गांव कूचे-गली तक पहूंच गया और मेरे संगर्ष को देखते हुए माने बहन जी ने मुझे बुलाया पार्टी जोइन कराई और मुझे टिकेट दिया भेंड दतिया छेत्र में यह दुर्भाग यह एक ऐसी सांसत को चुना जो पास साल छेत्र में लोट करी नहीं आई उसको टिकेट दिया और फिर दूसरा एक ऐसे व्यक्ति को टिकेट दे दिया जो कि बड़ी मुझे से 25 सालवाद चुनकर भांडे से विश्वाद ने इतने अती महत्व कांची है कि चुनाव जीतने के बाद 25 सालवाद जनता ने उनको आसिरवाद दिया तो अपने आपको साबित करते जनता के काम करते जिन मुद्दों को लेकर वहाँ चुनाव लड़े और इस विपरीत लैर में बार्चपा की लैर में भी उनको जनता ने पर विश्वाद चताया और उस जनता के विश्वाद को पूड़ा करते उसकी जगह व्यक्ति छेत्र में नहीं गया भांडेर के लोगों को असहा है छोड़कर अब यहां गए चुनाव लड़ने के लिए पुन है भांडर की जनता आज कह रही है कि हमारा बिदायक कैसा ने चुड़ा हमने हमने सोचा हमारा कान करेगा मतलब भी नहीं हमसे तो देखिए एक सांसद भी ऐसी रही जिसको जनता से कोई लेना दिना नहीं था यानि एक अंदा है तो एक काना है ऐसे में इस पूरे के पूरे मसले का एक बड़ा दर्द चलकता हुआ देवासी जरारिया का देखने को मिला जहापर उनने बताया कि भले ही कितना ही दोकादड़ी हो जाए लेकिन आकिरकार अपने ही साथ देते हैं उन्होंने बताया कि कै से बहनमायवती ने उनका अपना प्रत्याशी बना दिया है और सुर्खिया बने हुए है कि अब सीधा सीधा जो मुकाबला है इस तरीके से बीजेपी और कॉंगरेस के बीच है इस भिंड और दतिया लोग सुबाद छेत्र में देखने को मिल रहा था अब ये मुकाबला प वोटों के साथ उन्होंने चुनाओं को जीता था दूसरे पायदान पर देवासी जरारिया कॉंगरेस के प्रत्याशी के तौर पर थे और इसके साथ साथ अब यहां से मतलब कि 2024 के चुनाओं के मद्दे नजर रखते वे फूल सिंग बराया आई ये अब कॉंगरेस के प्र प्रत्याशी होंगे और बहुजन समाज पायट के प्रत्याशी देवासी जरारिया होंगे अब यह देखना दिल्चस्प है कि इस सीट पर इस तरीके से त्रिकोनिया मुकाबला हो चुका है ऐसे में भिंड और दतिया लोकसबाद छेतर का जो बहुजन समाज है जो जिनके पास में बड़ा वोड बैंक है वो किसे अपनी सबसी पहली पसंद बनाता है लगातार अपनी गड़ मानी जाने व rashली भारत जंता पार्टी की ये सीट क्या इस बार बोजन समाज पार्टी के पाले में आएगी या फिर नहीं ये भी समय बताएगा इस पुरी की पुरी कबर को लेकर आपकी क्या रहा है प्रतिक्रिया क्या है लिखकर कमेंड बॉक्स में ज़रू बताए बने रहे हैं नैशनल चौपाल के साथ मिलते हैं वीडियो में तब तक के लिए जैभी जैभारत नैशनल चौपाल लगातार मनुवादी ताक्तों के खिलाफ काम कर रहा है और काम करते रहेगा बहुजन समाज से जुड़े और उसके अंदूलन से जुड़े हर खबरों को आप तक पहुंचाते रहेगा लेकिन हमारे साधन संसाधन की कमी के कारण हम इस लड़ाई में कमजोर हो रहे हैं आप तमाम साथियों से हम अनुरोद करते हैं कि नैशनल चौपाल को बचाईए हमें आर्थिक सहयोग करें और हमें मजबूती प्रदान करें जैभी जैभारत